देखिए, कोरोना वैक्सीन बिहार के लोगों को वैसे ही फ्री लगेगी जैसे पंद्रह पंद्रह लाख रुपया सबके खाते में आ रहा था। बाद में बीजेपी पलट जाएगी, कह देगी ये तो जुमला था, अब मरो बिना वैक्सीन के, कौन पूछने जाएगा। दस तारीख तक तो फ्री लग रही है, दस नवंबर को जब रिजल्ट आ जाएगा तो फिर क्या
अभी वीरेंद्र जी की बात का कोई जवाब नहीं है।
है भाई, उसके बाद आपके पास क्या रास्ता बचता है?
कितनी डिबेट कर लो पर वीरेंद्र जी की दो लाइनों से ही डिबेट सिमटती है।
है ना?
जी।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये सच्चाई है।
हम्म।
कह देंगे भाई हमने मैनिफेस्टो में कहा था, वो एक जुमला था, राजनीतिक बात थी, ऐसा कहीं होता है?
हम्म।
अच्छा, एक बात ये बताइए कि जामुन का पेड़ है और अगर उसके नीचे आप गुलाब का पेड़ लगा दे तो क्या गुलाब जामुन फल देने लगेगा? गुलाब जामुन तो पैदा नहीं हो जाएगा। तो ये हथेली पे सरसों जमा रहे हैं सिर्फ चुनाव तक, उसके बाद तो बिहार के लोग गंदगी फैलाते हैं, बिहार के लोग मजदूरी करते हैं, महाराष्ट्र क्यों आते हैं, गुजरात क्यों जाते हैं, सब सारे सवाल खड़े हो जाएंगे।
इसी गुजरात से बिहारियों को और उत्तर प्रदेश वालों को मार मार के भगाया गया था।
और कहिए जी,
ट्रेनों में भर भर के मार मार के गुजरात से गुंडों ने भगाया था बिहार के लोगों को,
मार मार के भगाए जाएंगे और ना गाड़ी मिलेगी ना टेम्पो, ये पैदल आएंगे, तीन तीन चार चार हजार रुपया एक एक आदमी किराया देकर आएंगे, भूखों मर के आएंगे।
और ट्रक में बैठ के आए थे। हम्म।
तो ये सब दुर्दशा देखी है लोगों ने। और अब ये वैक्सीन का भी एक जुमला आया है, तो इसको जुमला ही माना जाए, इसमें बहुत सच्चाई तो दिखती नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि राजनीति में वोट हासिल करने के लिए किस तरह के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, इससे जनता को सचेत रहना होगा। ब्रजेश जी, बीजेपी बहुत होशियार पार्टी है और बीजेपी हर तरह से सरकार बनाने की अब आदी भी हो चुकी है इस देश में।